Hello and welcome to Gargi Classes. Rajasthan geography की सीरीज में आज का अपना जो टॉपिक रहेगा वो है राजस्थान में मानसून और rainfall का क्या पैटर्न रहता है। जनरली अभी तक अपन बात करें जनरल वे के अंदर कि अभी तक अपना क्या-क्या कवर हो चुका है, तो उस हिसाब से देखा जाए तो राजस्थान में अपन ने इनिशियली इंट्रोडक्टरी पार्ट कवर किया था। इंट्रोडक्शन के बाद में फिर अपन ने कवर किया राजस्थान की लोकेशन और एक्सटेंट क्या है। फिर उसके बाद में एडमिनिस्ट्रेटिव जो सेटअप है राजस्थान का वो भी अपन ने स्टडी कर लिया। फिजिकल डिवीजन है उसके बारे में वो भी बात कर ली है। फिर उसके बाद में अपन ने mountains, plateaus, hills, particular regions में किन किन नामों से जाना जाता है वो चीज़ भी अपन ने देख ली। क्लाइमेट भी अपन ने अच्छे से देख ली। तो अब क्लाइमेट की जब बात हो चुकी है तो अपन थोड़ा बहुत ये भी देखेंगे कि क्लाइमेट में जो rainfall और यहाँ की अपनी जो क्लाइमेट है, जो मानसूनल क्लाइमेट है, उसका क्या इफेक्ट है, क्या पैटर्न रहता है और राजस्थान की जो लोकेशन है उसका क्या यहाँ पर रोल आता है कि मानसून राजस्थान में कब तो यहाँ पर एंटर होता है, कौन से रीजन में ज़्यादा rainfall हो रही है, कौन से में कम rainfall हो रही है, वो सारा पैटर्न आज अपन जानने की कोशिश करेंगे। ये not only for RAS, it's also important for other exams which are being conducted in Rajasthan. Uh, for, uh, for example, uh, in RPSC, like school lecturers, college lecturers, तो वहाँ पर भी ये चीज़ इंपॉर्टेंट होने वाली है। इंग्लिश मीडियम से जो तैयारी करने कर रहे हैं उनके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल ये कंटेंट मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। ओके, सो लेट्स बिगिन। तो अपन देखते हैं मानसून जो है ये वर्ड है क्या। बेसिकली ये एक अरेबिक वर्ड है जो कि जो अरबन अरेबियन ट्रेडर्स जो इंडिया में आया करते थे तो वो क्या यूज़ करते थे, इन जो विंड्स चलती थी उनका यूज़ किया करते थे। वो कैसे कि सीजनल रिवर्सल इन विंड्स के अंदर होता है, मतलब जैसे जैसे सीजन चेंज होता है समर्स में इनकी डायरेक्शन अलग होती है और विंटर्स में इनकी डायरेक्शन अलग होती है। तो उस हिसाब से, और वो अपन डायरेक्शन देखेंगे किस हिसाब से वो चेंज होती थी, तो उस डायरेक्शन को वो यूज़ करके, उस विंड डायरेक्शन को यूज़ करके, मान लो विंड डायरेक्शन ये है जो मैं पैटर्न बता रहा हूँ वेस्ट टू ईस्ट, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आपका शिप है तो शिप को ये हेल्प करेगी और आप इस तरीके से नेविगेट करके पहुँच सकते हो इंडिया में। अरब कहाँ पे है? वेस्ट में, अरब कंट्रीज़ की बात करें, और ईस्ट में इनके कंपैरिजन में ईस्ट में क्या आ जाता है? इंडिया। और इसी तरीके से अगर विंड्स की डायरेक्शन आपकी ईस्ट टू वेस्ट हो जाएगी तो उस टाइम पे ये इंडिया से अपना जो ट्रेड करना था, जो भी सामान इनको लेना था, जो सामान यहाँ पे छोड़ना था, वो छोड़ करके फिर ये वापस रिटर्न अपनी अपने कंट्री की तरफ चले जाते थे। तो इस वजह से क्या हो गया, ये सीजनल जो विंड्स हैं इनकी डायरेक्शन क्या थी, नेविगेशन में हेल्प करती थी अरब जो मर्चेंट्स हुआ करते थे, ठीक है। इसलिए इन्होंने इनको नाम दे दिया क्या, मानसून। और इसी वजह से अपनी जो एक तरीके से मैं बोलूँ आपको, अपना जो क्लाइमेट है उसको भी इस सीजनल रिवर्सल की वजह से, जो विंड्स की डायरेक्शन में वेरिएशन है, इसकी वजह से इंडिया की जो क्लाइमेट है उसका नाम भी क्या दे दिया गया है, Monsoonal climate. Okay, इसमें एक चीज़ और देखी जाती है कि यहाँ पर जैसे जैसे विंड की डायरेक्शन चेंज होती है उस हिसाब से corresponding changes in the precipitation कि यहाँ पर rainfall जो हो रहा है उसका भी वेरिएशन आता है। जैसे समर्स के टाइम पे जो रेन विंड की डायरेक्शन होती है उसके बाद में अपने Monsoon आता है तो rainfall होता है। और जब विंटर्स की बात करें, जब जो डायरेक्शन होती है विंड की वो होती है लैंड टू सी। अगर अपन थोड़ा सा देखें, मैं आपको मैप पे ले चलता हूँ, वहाँ पे आप इजीली समझ पाएंगे कि होता क्या है बेसिकली पैटर्न। यहाँ पे आपके सामने इंडिया का मैप आ चुका है। अगर अपन समर की बात करें, समर्स में क्या होता है, टेम्परेचर राइज होता है। अब अपने को पता है सॉलिड कोई भी मटेरियल होता है वो जल्दी से हीटअप होता है, जल्दी से हीटअप होने के बाद में वो क्या होता है, जल्दी से ही ठंडा होता है, जल्दी से ही गर्म होता है। तो इस वजह से जैसे ही गर्मियों में टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ता है तो ये वाला जो रीजन है, अपने जो लैंडमास है, यहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा जल्दी इंक्रीज होता है बजाय कि वाटर बॉडी। तो यहाँ पर क्या होगा, टेम्परेचर ज़्यादा तो लो प्रेशर हो जाएगा, हवाएं हल्की होंगी तो वो क्या करेंगी, ऊपर उठेंगी। ऊपर उठने की वजह से यहाँ पे लो प्रेशर क्रिएट होगा, तो ये हवाएं इस तरफ आएंगी, कहाँ से, ओशन से, वाटर बॉडीज से लैंडमास की तरफ। इसी तरीके से रिवर्सल की बात करें, जब विंटर्स आती हैं तो वही सॉलिड सॉलिड वाला पार्ट क्या होगा, जल्दी से ठंडा होगा और टेम्परेचर क्या होगा यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगा। और टेम्परेचर अगर रिड्यूस हो रहा है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हवाएं नीचे बैठेगी, नीचे बैठेंगी तो क्या हो जाएगा, ये हाई प्रेशर बेल्ट क्रिएट हो जाएगा। तो हाई प्रेशर बेल्ट जब क्रिएट होगा तो यहाँ से हवाएं वाटर बॉडी की तरफ चलेगी। इस तरीके से ये विंड का जो रिवर्सल है कि समर्स के टाइम पे तो ओशन मतलब water body to land mass, और विंटर्स के टाइम पे क्या होता है, land mass to water body. तो ये रिवर्सल हो रहा है डायरेक्शन का। इस डायरेक्शन में रिवर्सल के साथ साथ में ही क्या हो रहा है, जो एयर के अंदर मॉइस्चर कंटेंट है उसमें भी वेरिएशन है। कैसे? क्योंकि जैसे ही ये हवाएं यहाँ से गर्म होकर के लैंडमास की तरफ आती है तो इनके अंदर मॉइस्चर रिटेनिटी कैपेसिटी भी इंक्रीज हो जाती है। अपन जब भी पढ़ते हैं, कभी भी कोई भी कॉन्सेप्ट अगर अपन देखते हैं उसके अंदर कि टेम्परेचर राइज होता है तो उस पर्टिकुलर रीजन के अंदर या उस पर्टिकुलर रीजन के अंदर कहीं पर भी मॉइस्चर अगर है हवा में तो वो ज़्यादा देर तक और ज़्यादा क्वांटिटी के अंदर रिटेन कर सकती है। जस्ट कन्वर्स अगर ऑपोजिट देखें तो ठंडी हवा है तो वो ड्राई होती है, ठीक है, उसके अंदर वाटर मॉइस्चर रिटेनिटी कम होती है, ठीक है। तो इस तरीके से अपने सीजनल रिवर्सल के साथ में क्या होता है, एकम्पनीड विद प्रेसिपिटेशन वेरिएशन, जो कि अपने सामने ये लिखा हुआ है, change in the precipitation in corresponding corresponding reversal of winds. फिर बात करते हैं कि इंडिया की जो क्लाइमेट है वो कैसी है। Indian climate is tropical monsoon. Tropical region में अपन आते हैं क्योंकि ट्रॉपिक ऑफ कैंसर मैप में अपने अपन ने कितनी बार देख लिया, वो पास होती है, तो उससे नीचे अप टू ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न, उनके बीच का जो भी रीजन आता है उसको ट्रॉपिकल रीजन बोलते हैं। और अपने यहाँ पर विंड्स की डायरेक्शन चेंज होती है, इसलिए यहाँ पे मानसून क्लाइमेट हो गई। अपने यहाँ पे जो रेनफॉल अपन रिसीव करते हैं वो होती है इंडिया के अंदर साउथ वेस्ट मानसून से। साउथ वेस्ट मानसून क्यों बोला? क्योंकि मैं यहाँ पे अगर मैप डायरेक्ट ड्रॉ करूँ तो हवाएं यहाँ से उठ करके इस डायरेक्शन में आ रही है, तो ओरिजिन कहाँ से हो रहा है? साउथ वेस्ट डायरेक्शन में। अगर अपन देखें north, south, east and west, तो यहाँ पे अपने रेन ओरिजिन कहाँ से हो रही है हवाओं का? साउथ वेस्ट से, और फिर एंटर हो रही है इंडिया के अंदर। इसलिए अपनी जो क्लाइमेट है, अपनी जो रेनफॉल है वो कहाँ से रिसीव कर रहे हैं अपन? मैक्सिमम साउथ वेस्ट मानसून से। ठीक है, फिर बात करते हैं कि इंडिया के अंदर जो रेनफॉल, जो मानसून एंटर होता है वो कब होता है। इंडिया के अंदर फर्स्ट जून को मेन लैंड में एंटर हो जाता है। एक बार फिर से अपन मैप पे चल सकते हैं, वहाँ पे और इजीली समझ में आएगा आपने। देखिए यहाँ पे वन सेकेंड, ये देखो आप यहाँ पे कि ये फर्स्ट जून को मालाबार जो अपनी कोस्टल रीजन है वहाँ पे एंटर होता है, जो कि केरला वाले रीजन में है। ठीक है, और अगर इंडिया की बात आए, पर्टिकुलर इंडिया की बात आए, ये तो हो गया मेन लैंड मास, और इंडिया की बात आए तो यहाँ पे आप देख सकते हो ट्वेंटी थर्ड टू ट्वेंटी फोर्थ, मतलब तेईस चौबीस मई को अंडमान एंड निकोबार पे मानसून पहुँच जाता है। ये ध्यान देने वाली बात है, अंडमान एंड निकोबार पे मानसून पहुँच जाता है कब? ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी फोर्थ ऑफ मई को। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे, और मेन लैंड मास की बात करें तो कहाँ पे पहुंच जाता है? जून फर्स्ट पे। ओके, फिर ये जून फर्स्ट पे जैसे होता है तो यहाँ पर ये दो ब्रांचेज में बाइफर्केट हो जाता है। कैसे? कि यहाँ से अरेबियन सी से लो प्रेशर उठा, ये उठने ही करेगा, तो जैसे ही लैंडमास से स्ट्राइक करेगा तो एक ब्रांच तो इधर चली जाएगी। मैं इसको थोड़ा कलर वेरिएशन से दिखा दूँ, जो ग्रीन वाला पोर्शन मैं दिखा रहा हूँ यहाँ पे वो तो हो गया बे ऑफ बंगाल ब्रांच, ठीक है, और जो रेड वाला पोर्शन या पिंक वाला पोर्शन मैं दिखा रहा हूँ वो हो गया अपना अरेबियन सी ब्रांच। इस तरीके से ये दो ब्रांचेज में अपना मानसून डिवाइड हो जाता है। ठीक है, अब ये अरेबियन सी ब्रांच जो है वो भी दो ब्रांचेज में बाइफर्केट होती है और बे ऑफ बंगाल भी दो ब्रांचेज में बाइफर्केट होती है। वो कैसे होती है वो थोड़ा सा अपन देख लेते हैं कि अरेबियन सी ब्रांच जो है वो यहाँ पे नर्मदा और तापी, ये दो नदियाँ ऐसी है, दो रिवर्स है जो रिफ्ट वैली के अंदर फ्लो होती है। रिफ्ट वैलीज के बारे में अपन एक्सोजेनेटिक और एंडोजेनेटिक फोर्सेस के बारे में डिटेल में पढ़ेंगे World Geography में, वहाँ पर जाके आप देख सकते हो। अभी मैंने अपलोड नहीं किया, बाकी आइडिया दिया हुआ है वहाँ पे, तो आप देख सकते हो कि एक्सोजेनेटिक मतलब सरफेस पे होने वाली एक्टिविटीज़, एंडोजेनेटिक मतलब अर्थ के इंटीरियर पर होने वाली एक्टिविटीज़। तो यहाँ पर जैसे ही ये साउथ वेस्ट मानसून की अरेबियन सी ब्रांच यहाँ पर टकराती है तो यहाँ पे क्या है, वेस्टर्न घाट। तो वेस्टर्न घाट के पैरेलल पैरेलल ये हवाएं इधर मूव करती हैं, कुछ तो यहाँ पे प्रेसिपिटेशन कर देती है और ऊपर से निकल के और फिर बाद में अंदर एंटर हो जाती है। बाकी कुछ पार्ट क्या होता है इसका, वेस्टर्न घाट के पैरेलल पैरेलल फ्लो होता रहता है। और साथ में ये हवाएं एक ब्रांच इसकी नर्मदा और तापी से भी एंटर हो जाती है और सीधा मेन सेंट्रल इंडिया में चली जाती है। तो इस तरीके से अरेबियन सी की भी दो ब्रांचेज हो गई। तो पर्टिकुलर अरेबियन सी की ब्रांच की बात करें और राजस्थान के कॉन्सेप्ट की बात करें, एक तो ये, दूसरा अपन ये देखेंगे कि बे ऑफ बंगाल की एक ब्रांच आ रही है, वो क्या करेगी, यहाँ पे म्यांमार में अराकान योमा माउंटेन सीरीज है, वहाँ स्ट्राइक करती है और दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाती है, एक ब्रांच यूँ निकल जाती है और दूसरी ब्रांच हिमालय के पैरेलल यूँ निकल जाती है। ओके, मैं वापस से बता रहा हूँ, बे ऑफ बंगाल ब्रांच एक इधर से यूँ आती है नीचे की तरफ, गंगा यमुना जो अपना फ्लड प्लेन है उधर से, और एक है जो उसके नॉर्दर्न पार्ट या फिर हिमालय के पैरेलल निकल जाती है, वो फिर जाकर के राजस्थान में एंटर होती है, जिसके बारे में नेक्स्ट स्लाइड में अपन बात करेंगे। चलते हैं अपन वापस स्टार्टिंग में। अब बात करते हैं, ये तो हो गया अपना सारा इंडिया की बात। अब ये फर्स्ट जून वाला जो सिस्टम है कि मेन लैंडमास ऑफ इंडिया में कब एंटर होती है फर्स्ट जून को, उसको भी अब इंडियन मेटेरोलॉजिकल डिपार्टमेंट आईएमडी वो क्या कर रहे हैं कि अभी थोड़ा सोच रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग की वजह से सीजन्स में शिफ्ट आ गया है, तो अपन इनको रीशेड्यूल करें, अभी ये दिमाग में चल रहा है। ओके वेट, तो अब अगर अपन राजस्थान में जो Rainfall pattern है उसकी बात करें तो उसके बारे में देख सकते हैं अपन कि राजस्थान में जो रेनी सीजन है वो स्टार्ट होती है लगभग मिड जून टू सितंबर के बीच में ये चलती है, मिड जून टू सितंबर। जैसा कि अपन ने मैप देखा था इंडिया का, यूं घूम करके और इस तरीके से मानसून विंड्स आ रही है, तो सबसे लेट कहाँ पे पहुँच रही है, राजस्थान वाले रीजन के अंदर पहुँच रही है। राजस्थान में पहुँच भी रही है, लेट भी पहुँच रही है, तो बे ऑफ बंगाल ब्रांच तो बहुत लेट पहुँचती है, ठीक है, जिसमें इसकी मॉइस्चर है उसका कंटेंट बिल्कुल कम हो जाता है। जबकि जो अरावली वाली, ये अरेबियन सी वाली ब्रांच है वो क्या करती है, अरावली इस तरीके से स्प्रेडेड, अपन ने फिजिकल डिवीजन देखा था तो उसमें एकदम पैरेलल निकल जाती है। उसका मैप अभी अपन देख लेंगे एक बार, पहले इसके बारे में थोड़ा ब्रीफिंग ले लेते हैं। तो यहाँ पे अपन देख पा रहे हैं कि राजस्थान में जो रेनी सीजन है वो मिड जून टू सितंबर के बीच में चलती है और ये सबसे पहले एंटर होता है राजस्थान के अंदर बांसवाड़ा में, जो कि 15 टू 16 जून के लगभग एंटर हो जाता है, जो मिड जून अपन ने पहले बात कर ली। ये जो Mechanism होता है वो कैसे काम करता है उसके बारे में अपन थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करते हैं राजस्थान के मैप से। ये आपके सामने आ गया राजस्थान का मैप, सॉरी इंडिया वाले मैप में अपन देख लें तो ज़्यादा ईजी गोइंग रहेगा। इंडिया वाले मैप में अगर अपन देखें तो जब समर्स के टाइम पे हाई टेम्परेचर होता है तो हाई टेम्परेचर की वजह से यहाँ पर क्या होता है, टेम्परेचर राइज और यहाँ पर लो प्रेशर बेल्ट क्रिएट होता है। कहाँ पे? पाकिस्तान का सिंध प्रोविंस ये वाला एरिया और वेस्टर्न राजस्थान वाला रीजन, ये जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ, ये वाले रीजन के अंदर पूरे में क्या होता है, लो प्रेशर क्रिएट होता है। तो इसकी वजह से यहाँ पर से जो विंड्स हैं उनको ये अपनी तरफ से अट्रैक्ट करता है यूँ।
बे ऑफ बंगाल ब्रांच और अरेबियन सी ब्रांच को अपनी तरफ अट्रैक्ट करता है और अट्रैक्शन की वजह से फिर अपनी यहाँ पे रेनफॉल आती है। ठीक है, तो इस चीज़ को अगर अपन देखें तो राजस्थान के अंदर जो मेन काम है वो देखेंगे अपन कि due to high temperature in month of May and June, Sindh province of Pakistan and western Rajasthan region comes under low pressure. ठीक है, हाई टेम्परेचर की वजह से लो प्रेशर हो गया और वेरी हाई टेम्परेचर की वजह से ही हो गया समर्स में, और इस वजह से south west monsoon Rajasthan Indian Ocean से राजस्थान में एंटर होता है और उसकी दो ब्रांचेज होती है, अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल ब्रांच। अब इन दोनों ब्रांचेज की डिटेल में थोड़ी स्टडी करें राजस्थान के पर्सपेक्टिव में, तो ये जो अरेबियन सी ब्रांच है वो तो क्या होती है, अरावली के बिल्कुल पैरेलल निकल जाती है, इसलिए यहाँ पे रेनफॉल बिल्कुल कम होता है। जैसे ये मैप हो गया, यहाँ पर राजस्थान है, अरावली इस तरीके से लोकेटेड है, तो ये अरेबियन सी ब्रांच इस तरीके से इसके साइड से पैरेलल निकल जाती है, कोई ऑब्स्ट्रक्शन नहीं आता। आता भी है तो सदर्न जो अरावली पोर्शन है जहाँ पे माउंट आबू सिरोही वाला रीजन है या उदयपुर वाला रीजन है, वहाँ पर ज़्यादा हाइट होने की वजह से, ज़्यादा चौड़ाई होने की वजह से, स्प्रेड थोड़ा ज़्यादा है अरावली का, तो वहाँ पर थोड़ा बहुत साउथ वेस्ट Monsoon की वजह से रेनफॉल हो जाता है। जैसे माउंट आबू में राजस्थान में सबसे ज़्यादा रेनफॉल होता है। ठीक है, बाकी जो क्या होता है ये सारी हवाएँ एकदम पैरेलल निकल जाती है और हिमालय तक पहुँच जाती है, और हिमालय तक पहुँचने के बाद में फिर क्या करती है, वहाँ पर स्ट्राइक करके रेनफॉल करती है। तो ये चीज़ अपन यहाँ पे देख सकते हैं स्लाइड में एकदम क्लियरली कि it passes to It passes parallel to Aravalli, so there is low rainfall in Rajasthan region. Due to high temperature in western desert, जो वेस्टर्न रीजन है वहाँ पे टेम्परेचर हमेशा हाई बना रहता है, तो उसकी वजह से क्या होगा, वहाँ पे कंडेंसेशन भी नहीं हो पाता, और कंडेंसेशन नहीं हो पा रहा है तो वहाँ पर इस वजह से भी यहाँ रेनफॉल कम हो पाती है। इसका मतलब क्या हो गया कि राजस्थान के अंदर हाई टेम्परेचर की वजह से कंडेंसेशन की कंडीशन नहीं मिलने की वजह से भी रेनफॉल नहीं हो रहा, और दूसरा अरावली जो है वो एकदम पैरेलल लोकेटेड है अरेबियन सी के, इसकी वजह से वहाँ पर ओरोग्राफिक जो रेनफॉल होना चाहिए, ओरोग्राफिक का मतलब due to obstruction of mountains rainfall, उस वो भी नहीं हो पा रहा, तो इस वजह से अपने रेनफॉल डेफिसिट रहता है। और ये अल्टीमेटली अरेबियन सी हिमालय तक पहुंच जाती है और वहाँ पे फिर रेनफॉल होता है। ओके, फिर नेक्स्ट बात करते हैं अपन बे ऑफ बंगाल ब्रांच की। बे ऑफ बंगाल ब्रांच की अगर अपन बात करें तो अराकान योमा माउंटेन सीरीज है म्यांमार में, वहां पर ये कोलाइड करती है, कॉलिजन के बाद में ये इसका बाइफर्केशन होने के बाद में टू ब्रांचेज में ये कन्वर्ट हो जाती है, जो अपन ने पहले मैप में समझ लिया। फिर ये क्या करती है, ये पैरेलल टू हिमालयाज पास हो जाती है एक ब्रांच तो, और दूसरी ब्रांच जो होती है वो लो प्रेशर बेल्ट जो थार का है उसकी तरफ अट्रैक्ट होती है, जो कि सबसे पहले एंटर होती है हाड़ौती रीजन ऑफ राजस्थान, और वहाँ पर रेनफॉल होता है। हाड़ौती रीजन ऑफ राजस्थान की आप बात करें तो यहाँ पे इंडिया के मैप में ही अपन देखें तो देखो यहाँ पे ये वाला जो बेल्ट है, अब ये रेड वाला जो पोर्शन है वो देखो आप, जून फिफ्टीन, जून फिफ्टीन सिक्सटीन की बात की थी। और ये वाले रीजन, ये वाला रीजन कौन सा, हाड़ौती में राजस्थान की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे, या फिर सदर्न में थोड़ा बांसवाड़ा वाला रीजन अपन ने बात की कि बांसवाड़ा में सबसे पहले अपने एंटर होता है। और रीजन वाइज देखा जाए तो सबसे ज़्यादा रीजन कौन सा कवर होता है इनिशियली, हाड़ौती रीजन। कौन सी, बे ऑफ बंगाल ब्रांच की बात करें तो बे ऑफ बंगाल ब्रांच तो इधर से आएगी, तो वो तो हाड़ौती रीजन में एंटर हो रही है, और साउथ वेस्ट Monsoon की जो अरेबियन सी ब्रांच है वो बांसवाड़ा वाले रीजन में एंटर होती है। फिर अगर अपन थोड़ा बहुत और डिटेल लेने की कोशिश करें बे ऑफ बंगाल ब्रांच की, तो बे ऑफ बंगाल ब्रांच क्या कर रही है, ये गैंजेटिक यमुना फ्लड प्लेन्स है उनके थ्रू, उनके ऊपर से फ्लो होती हुई आ रही है, और साथ में क्या हो रही है, वहाँ पर भी हीट ज़्यादा होने की वजह से प्रेसिपिटेशन होता है, कंडेंसेशन की कंडीशन मिलती है। इस वजह से, इस वजह से इन एयर्स के अंदर क्या होता है, मॉइस्चर कंटेंट भी कम होता जाता है और ये हवाएं धीरे धीरे ड्राई होती जाती हैं। और फिर जब ये राजस्थान में एंटर होती है तब तक क्या होता है, बहुत कम इनके अंदर मॉइस्चर कंटेंट होने की वजह से राजस्थान में ये कम रेनफॉल कर पाती है। पर फिर भी अगर पर्टिकुलरली राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के ईस्टर्न और साउथ ईस्टर्न रीजन के अंदर बे ऑफ बंगाल ब्रांच ज़्यादा रेनफॉल करती है। इस चीज़ को अपन मैप पे देख सकते हैं, ये आपके सामने मैप आ चुका है। देखिए यहाँ से बे ऑफ बंगाल ब्रांच इधर से यू एंटर होती है, यू, ठीक है। तो इस केस में कहाँ रेनफॉल ज़्यादा हो रहा है, आप ये ग्रीन वाला पोर्शन देख सकते हैं, यहाँ से देख सकते हैं हंड्रेड सेंटीमीटर से भी ज़्यादा, ninety to hundred centimetre, eighty to nine, मतलब एट्टी टू हंड्रेड सेंटीमीटर और मोर देन हंड्रेड सेंटीमीटर रेनफॉल अपने को कौन से रीजन में दिखाई दे रहा है, हाड़ौती वाले रीजन के अंदर, बे ऑफ बंगाल ब्रांच की वजह से। और फिर जैसे जैसे ये आगे बढ़ती है वैसे वैसे क्या होती है, इसकी और मॉइस्चर कंटेंट कम हो जाता है। और साथ में बे ऑफ बंगाल ब्रांच के लिए यहाँ पे अगर मैं अरावली को ड्रॉ करूँ, जो अरावली का स्ट्रक्चर था, तो इसके लिए अरावली क्या कर रही है, ऑब्स्ट्रक्शन का काम कर रही है, तो एक बैरियर का काम करती है। तो इस तरफ यहाँ पे रेनफॉल इस वजह से भी कम हो पाता है। तो एक तो कंडेंसेशन की कंडीशन प्रॉपर नहीं मिल रही है वेस्टर्न राजस्थान में, और दूसरा अरावली ऑब्स्ट्रक्शन का काम कर रही है बे ऑफ बंगाल ब्रांच के लिए, तो इस वजह से यहाँ पर रेनफॉल वेस्टर्न राजस्थान में बिल्कुल कम और डेजर्ट वाली कंडीशन अपने को यहाँ पे मिलती है। यहाँ पे अपन देख सकते हैं सबसे कम रेनफॉल कहाँ पर है। सबसे कम रेनफॉल देखो लेस देन टेन सेंटीमीटर वेस्टर्न जैसलमेर वाले रीजन में। जैसलमेर सबसे ड्राइएस्ट रीजन है या ड्राइएस्ट डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान का। और पर्टिकुलर प्लेस की बात करें तो माउंट आबू ऐसी जगह है जहाँ पे सबसे ज़्यादा रेनफॉल है राजस्थान में। और पर्टिकुलर रीजन की बात करो तो सबसे ज़्यादा रीजन वाला कौन सा है, सबसे ज़्यादा रेनफॉल वाला रीजन अपना कौन सा आ जाता है, हाड़ौती रीजन। ओके, अब चलते हैं अपन वापस से फिर से अपनी स्लाइड पे। तो इस तरीके से बे ऑफ बंगाल ब्रांच का हो गया अपना पूरा, अरावली ने काम कर दिया अपना, किसकी तरह, अरावली ने काम किया एक बैरियर की तरह, जिस वजह से बे ऑफ बंगाल ब्रांच की वजह से राजस्थान में रेनफॉल कम हो पाता है। जबकि अरेबियन सी ब्रांच से रेनफॉल कम क्यों हो पा रहा है, उसकी वजह थी कंडेंसेशन के लिए फेवरेबल कंडीशन नहीं मिलती वेस्टर्न राजस्थान में। तो ये दोनों की वजह से राजस्थान में रेनफॉल कम होता है। फिर बात करें अपन कि राजस्थान के अंदर जो रेनफॉल है जितना भी एनुअली होता है उसका कौन सा पार्ट सबसे ज़्यादा राजस्थान को मिल, मतलब उसका पार्ट हाईएस्ट कौन से टाइम पे मिलता है, तो जुलाई और अगस्त वाले जो दो मंथ्स हैं उस टाइम पे सबसे ज़्यादा रेनफॉल राजस्थान को मिलता है। और जैसे ही फिर धीरे धीरे अपन विंटर्स की तरफ प्रोसीड करते हैं पूरे ईयर के अंदर, जैसे अक्टूबर और नवंबर की बात करें तो मानसून रिट्रीट स्टार्ट हो जाता है, मतलब मानसून वापस जाना शुरू हो जाता है। वापस जाने का मतलब पहले तो हवाएं थी साउथ वेस्ट टू लैंडमास, अब क्या होने लग जाएंगी, north east to ocean bodies, water bodies. तो इस वजह से क्या हो गया, मानसून आया और फिर वापस गया, आया वापस गया, ठीक है। तो ये मानसून रिट्रीट होना शुरू हो गया। इसका कॉन्सेप्ट इंडियन ज्योग्राफी में बहुत ही बढ़िया तरीके से मैं पढ़ाऊंगा आपको। अभी पहले World Geography और Rajasthan Geography अपन कवर करेंगे, इनमें से जो भी कंप्लीट होगा तो अपन वहाँ पे इंडियन ज्योग्राफी स्टार्ट कर लेंगे। तो बेसिकली पॉइंट ये है कि हर एक फैकल्टी का एक ही कॉन्सेप्ट चल रहा है कि वो दो सब्जेक्ट ले रहे हैं, चाहे वो RAS के हो, चाहे नेट के हो, चाहे यूपीएससी के हो, कोई भी हो। तो इस तरीके से दो दो सब्जेक्ट पैरेलल चल रहे हैं, जिसकी वजह से आपको कंटेंट भी रेगुलर मिलता रहे और फैकल्टीज़ पे भी क्या लोड ना आए, ठीक है। फिर बात करते हैं कि अपने राजस्थान के अंदर जब विंटर्स आती हैं तो विंटर्स के टाइम पे वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज आते हैं। इसके बारे में मैं कॉन्सेप्ट बहुत बढ़िया तरीके से पहले बता चुका हूँ और इसकी वजह से अपने यहाँ पे रेनफॉल होता है, उसको बोलते हैं मावट। मावट का कॉन्सेप्ट मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ प्रीवियस लेक्चर्स में, ठीक है। अपने जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेज कौन से विंटर सॉरी मेडिटरेनियन सी से उठ करके जेट स्ट्रीम की वजह से आती हैं और फिर उसकी वजह से अपने हिमालय या इसकी वजह से कोलाइड होकर के राजस्थान के नॉर्थ और नॉर्थ वेस्टर्न रीजन के अंदर रेनफॉल होता है, जिसमें अरावली भी कुछ ऑब्स्ट्रक्शन का काम करती है। ये मेडिटेरेनियन सी है, आप वर्ल्ड मैप में देख सकते हो, ठीक है, उसकी वजह से। और ये हिमालय है, ये अरावली है। तो यहाँ पर फिर अपने इस वाले रीजन के अंदर कौन से में नॉर्थन और north western region of Rajasthan में रेनफॉल होता है, जिसको अपन क्या बोलते हैं, विंटर्स के टाइम पे होने वाले इस रेनफॉल को बोलते हैं मावट। क्या बोलते हैं, मावट, ठीक है। अब यहाँ पे आप देख पा रहे हो एक चीज़ इस मैप पे बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये है कि जैसे जैसे आप साउथ ईस्ट से नॉर्थ वेस्ट की तरफ जा रहे हो वैसे वैसे रेनफॉल क्या होता जाता है, कम। लिखा हुआ भी है औसत वार्षिक वर्षा में कमी, annual average rainfall deficit with moving from south east to north west. North west region में जैसे जाओगे, ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजस्थान में रेनफॉल का जो पैटर्न है वो क्या है, तो क्वेश्चन दे दिया जाता है, हाँ जी नॉर्थ टू साउथ जाते हैं तो कम मिलता है, north sorry north to south जाते हैं कम मिलता है, साउथ टू नॉर्थ जाते हैं तब कम मिलता है। तो अपने वहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, south east to north west जब जाते हैं तब रेनफॉल कम होता है और इसका just opposite north west to south east increase होता है।
rivers. Okay, और यहाँ पे रेनफॉल देख सकते हो 10 सेंटीमीटर से भी एनुअल रेनफॉल कम हो रहा है। कहाँ पे? वेस्टर्न जैसलमेर में हाईएस्ट रेनफॉल आप देख पा रहे हो। माउंट आबू वाला रीजन है, बांसवाड़ा वाला थोड़ा बहुत, बांसवाड़ा वाला रीजन तो नहीं है, खैर ये वाला रीजन आ गया थोड़ा बहुत, बारां और झालावाड़ वाला रीजन। अब थोड़ी अपन फैक्ट्स की बात कर लेते हैं राजस्थान में रेनफॉल और मानसून से रिलेटेड। राजस्थान में लोवेस्ट रेनफॉल है वो कहाँ पे एक्सपीरियंस होती है? जैसलमेर में। हाईएस्ट रेनफॉल एक पर्टिकुलर प्लेस की बात करें तो कहाँ पे होती है राजस्थान में? माउंट आबू, जो कि सिरोही डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है। हाईएस्ट रेनफॉल रीजन वाइज अगर अपन देखें तो हाड़ौती रीजन में होती है। अगर average annual rainfall of Rajasthan की बात करें तो वो है 57.51 सेंटीमीटर। इसमें थोड़ा बहुत माइनर वेरिएशन हो सकता है, पर एवरेज जो निकाला गया अभी तक की जो स्टडीज़ में वो है 57.51 centimetre rainfall, annual average rainfall Rajasthan जो गेन करता है। ठीक है, एनुअल का मतलब जिसमें मावठ भी कंसिडर हो गई, गर्मियों के टाइम पे जो एक तरीके से मैं कहता हूँ स्टॉर्म्स आते हैं उसकी वजह से भी अगर रेनफॉल हो रही है, जिसको प्री मानसून बोल देते हैं, ठीक है, या फिर मानसून की वजह से, तो उनका सबका एवरेज। लोवेस्ट रेनफॉल अगर अपन देखें जहाँ पे लेस देन 10 सेंटीमीटर रेनफॉल अपने को मिले तो वो है वेस्टर्न जैसलमेर, जिसका अपन ने मैप में पहले ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं। हाईएस्ट रेनफॉल अगर बात करें राजस्थान के अंदर जहाँ पे 100 सेंटीमीटर से भी ज़्यादा अपने को रेनफॉल मिल रही है तो वो रीजन कौन कौन से हैं? झालावाड़, सिरोही, उदयपुर, बारां, ये वाले रीजन। ठीक है, और रेनफॉल की बात करें तो रेनफॉल अपने राजस्थान में डिक्रीज होता है south east towards to north west. तो इस तरीके से आज अपन ने पूरी अच्छे से बात की है कि राजस्थान में जो मानसून का कॉन्सेप्ट है वो किस तरीके से है, कब आता है, कब जाना शुरू होता है। मिड जून टू सितंबर का पूरा सीज़न होता है, अक्टूबर नवंबर में रिट्रीट शुरू हो जाता है, और अक्टूबर नवंबर में जब मानसून रिट्रीट शुरू होता है तो अक्टूबर हीट, अपने वापस से गर्मी बढ़ना शुरू हो जाती है, जिसको क्या बोलते हैं, अक्टूबर हीट। इसके बारे में भी कॉन्सेप्ट अपना आएगा इंडियन ज्योग्राफी में जब अपन क्लाइमेट और वहाँ पर मानसून की अच्छे से डिटेल में बात करेंगे। तो इस तरीके से आज का अपना लेक्चर यहीं खत्म होता है। Thank you so much for watching this video. Do subscribe our channel, like the video, share the video, and if you have any suggestion please comment. Thank you.